अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. Pakistan air force में ऑनलाइन अप्लाई से रिलेटेड आज की मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। इंशाअल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप ख़ुद का बआसानी अप्लाई कर सकते हैं। मुकम्मल तरीक़ाकार आपको बिल्कुल इजी मेथड से समझाऊंगा, जिससे आप अपनी रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल भी कर सकेंगे, सबमिट भी कर सकेंगे, अपनी इन्फो को एडिट भी कर सकेंगे, अपनी इन्फो को कंफर्म भी कर सकेंगे, अपनी स्लिप भी डाउनलोड कर सकेंगे। यानी मुकम्मल तरीक़ाकार होगा आपके अप्लाई से रिलेटेड। और आपको मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ कि आज की वीडियो में आपके साथ प्रिपरेशन का लिंक भी शेयर करूँगा, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन बेहतरीन कर सकते हैं। तो मुकम्मल तरीक़ाकार होगा आज की वीडियो में आपकी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड। तो इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देख लीजिएगा, चाहे आप मोबाइल से हैं चाहे पीसी से, अगर आप भी अपना अप्लाई ख़ुद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देख लीजिएगा। आपको मुकम्मल तरीक़ाकार बिल्कुल ईजी से मेथड से समझाऊंगा। आपने मेरे आल स्टेप्स को फॉलो करना होगा और आपने बिल्कुल इसी तरह से अपना अप्लाई करना है, तो आप खुद के मोबाइल या पीसी से अपना अप्लाई कर सकेंगे। तो चलते हैं भाई, आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ कर लेते हैं। आप गूगल में आएंगे, चाहे आप मोबाइल से हैं चाहे पीसी से हैं, आप गूगल ओपन करें। यहाँ पर जो आपने सर्च में लिखना होगा ज्वाइन PAF और आप सर्च करें। आपके पास जो इस तरह से वेबसाइट आएगी, इसमें first website join P A F dot C O V dot P K, आप इस पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करना होगा आपने क्योंकि वेबसाइट बिजी होती है। आपके पास पाकिस्तान एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी, जिसमें सबसे लास्ट में आपको ये रेड कलर का एक बटन नज़र आ रहा होगा, आपने इस पर क्लिक करना है। आपके पास इस तरह, इस तरह से तकरीबन एक रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन की ऑप्शन आएगी, जिसमें इस जगह पर आपने एंटर CNIC वाली ऑप्शन में अपना CNIC एंटर करना है और सबमिट पर आपने क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करें तो आपके पास कुछ इस तरह से नोट के ऑप्शन आएगी, आपने इसे अच्छे से रीड करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर से आपके पास सम कंडीशंस आएंगी जिन्हें आपने अच्छे से रीड करना है और आपने इस नेक्स्ट वाली ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके पास ऑल वो कोर्स ओपन होके आ जाएंगे जो कि अनाउंसमेंट की गई थी आपकी, यानी जॉब्स ओपन होके आ चुकी हैं। अभी आप इन, ये जो जॉब्स आई हैं ना, इनमें से किसी एक पर भी क्लिक करें, ये देखिए उसका क्राइटेरिया भी ओपन हो चुका है, उसमें अप्लाई का एक बटन भी ओपन हो चुका है। अभी नेक्स्ट में करते हैं, ये देखें इसमें भी ऐसे ही है, नेक्स्ट में भी ऐसी है।
जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तमाम का मेथड बिल्कुल सेम ही होगा। आपको किसी एक में अप्लाई करके बता देता हूँ। देखें, चाहे आप फीमेल मेडिकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, चाहे आप पीएफ एंड डी आई के लिए, जीसी के लिए, प्रोवोस्ट के लिए, एरो ट्रेड्स के लिए, जिस भी पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं, ये जो जॉब्स की अनाउंसमेंट की गई है ना, इन ऑल में मैट्रिक की बेस पर ही आप अप्लाई करेंगे। तो देखिए, मैं आपको किसी एक में अप्लाई करके बता देता हूँ, फॉर्म सबमिट करके बता देता हूँ, रजिस्ट्रेशन स्लिप निकाल के बता देता हूँ। तो इंशाल्लाह आप सीख लेंगे, मुझे उम्मीद है आप सीख लेंगे। तो मैं किसी एक अप्लाई नाउ पर क्लिक करता हूँ। थोड़ा सा वेट करें तो आपके पास ना इस तरह से एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होके आ जाता है। इसमें फर्स्ट नंबर पर आपने अपने सेंटर का इंतखाब करना होगा, जो कि आपका नियरेस्ट सेंटर हो, जहां पर आप इजीली पहुंच सकते हैं। थोड़ा लास्ट में है तो आप यहां पर फुल नेम एंटर करें, अच्छे से देख के ऑल डिटेल्स एंटर कीजिएगा, कुछ भी आपने मिस्टेक यहाँ पर नहीं करनी। नेक्स्ट यहाँ पर आप अपने फादर का नेम एंटर करें और नेक्स्ट यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आएगी, इस जगह पर क्लिक करें तो आपके पास इस तरह से कैलेंडर टाइप आएगा, जो कि मैं अगेन से आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। इसमें फर्स्ट नंबर पर आपने ईयर का इंतखाब करना है, यानी साल का, और नेक्स्ट नंबर पर आपने यहाँ पर मंथ और लास्ट में आपने यहाँ से डेट का इंतखाब करना है। अभी थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ और यहाँ पर आप अपनी जेंडर का इंतखाब करेंगे, इस जगह पर क्लिक करके मेल और फीमेल। नेक्स्ट यहाँ पर अपनी हाइट का इंतखाब करेंगे, जो कि इस जगह पर क्लिक करें और मैं जो मेरी हाइट है वो है 180 सेंटीमीटर। यहाँ पर जो आपकी हाइट होगी ना वो सेंटीमीटर्स में होगी। अभी आपको थोड़ी पता होगा कि आपकी हाइट कितनी है, कितने सेंटीमीटर है। तो देखिए, आप यहाँ गूगल में आए और यहाँ आप सर्च में लिखें, यहाँ आप सर्च में लिखें कोई भी हाइट लिख लें, पाँच फीट सिक्स इंच इन सेंटीमीटर, ठीक है, इन सेंटीमीटर निकाल लें और देखें आपके पास इन सेंटीमीटर आपकी हाइट निकल आएगी। इस तरह से आप इजीली निकाल सकते हैं। जब इस तरह से आपकी हाइट आ जाती है, जो भी है इसे सिलेक्ट कर लें और सिलेक्ट रिलीजन आप करें, इस जगह पर क्लिक करके इस्लाम, क्रिश्चियन, सिख, हिंदू, अहमदी, तो इस्लाम। और नेक्स्ट है जी सिंगल, और थोड़ा ऊपर चलती हैं, सिंगल होता है आपका स्टेटस, इस जगह पर क्लिक करें और सिंगल या मैरिड, ठीक हो गया। नेक्स्ट है जी सिलेक्ट डोमिसाइल, इस जगह पर क्लिक करें और अपने डोमिसाइल जिस जगह का है उस जगह का इंतखाब करें, पंजाब। और नेक्स्ट है जी फादर ऑक्यूपेशन, इस जगह पर क्लिक करें, आपके फादर आर्मी में है, एयरफोर्स में है, नेवी में है, सर्विंग है, रिटायर्ड है, जो भी हैं, अगर इनमें हैं तो ठीक, नहीं तो आप अदर पर क्लिक करें। अदर वाली ऑप्शन लास्ट वाली ऑप्शन होती है। और इसके बाद आपका एड्रेस आ जाता है। एड्रेस में सबसे पहले सिलेक्ट प्रोविंस, इस जगह पर क्लिक करें और अपने इलाका का इंतखाब करें, अपने सूबा का इंतखाब करें, पंजाब। और थोड़ा ऊपर चलती हैं।
नेक्स्ट में है जी सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, अपने ज़िला का इंतखाब करें। यहाँ से अच्छे से सर्च कीजिएगा, पंजाब के आल अजला यहाँ पर मौजूद हैं। शेखुपुरा का मैंने इंतखाब कर लिया। नेक्स्ट है जी सिलेक्ट तहसील, इस जगह पर क्लिक करें और शेखुपुरा। नेक्स्ट है जी जो प्रेजेंट एड्रेस है आपका, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ S H E I K H U P U R Sheikhupura और B H A T I Batti Chowk, ठीक है, बत्ती चौक। नेक्स्ट यही आप अगेन से लिख सकते हैं या आप कुछ चेंज भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ओनली शेखुपुरा ही लिख देता हूँ क्योंकि आपको गाइड करने के लिए कर रहा हूँ ना सब कुछ। तो चलते हैं थोड़ा ऊपर। नेक्स्ट में यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, जो भी आपके मोबाइल का नंबर है आप इस जगह पर लिख दें, अच्छे से देख के लिखिएगा। तो मैंने एंटर कर दिया हुआ है। नेक्स्ट में यहाँ पर आप अगेन से वही मोबाइल नंबर भी लिख सकते हैं, कुछ चेंजिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं इस जगह पर मोबाइल नंबर लिख देता हूँ, ओके हो गया। नेक्स्ट है जी ईमेल एड्रेस, आप इस जगह पर क्लिक करें और अपना जो ईमेल एड्रेस है आप उसे टाइप करें, जो कि आपके मोबाइल की जीमेल को लगा होते हैं, जो कि आपके प्ले स्टोर को लगा होता है, वही आपकी ईमेल होती है। और यहाँ पर ये जो नंबर एक दिया हुआ है ना, जैसे ये चौरासी उनचास है तो आप यहाँ चौरासी पचास लिखेंगे। देखिए जो भी नंबर है उसमें एक अजाफा करेंगे। आगे इस तरह से नेक्स्ट है जी ऐड क्वालिफिकेशन, तो सिलेक्ट क्वालिफिकेशन पर क्लिक करें और मैट्रिक। नेक्स्ट है जी मेजर, इस जगह पर क्लिक करें और साइंस। नेक्स्ट को आपने टच नहीं करना, सब्जेक्ट को लास्ट में आना है जिसमें मैट्रिक के कुल नंबर आएंगे, इस जगह पर क्लिक करें और मैट्रिक के टोटल मार्क्स लिखें। नेक्स्ट है जी ऑब्टेन मार्क्स, जो आपने मार्क्स हासिल किए थे उन मार्क्स का इंतखाब करें। और लास्ट में है जी पासिंग ईयर, इस जगह पर क्लिक करें। आपका ईयर कौन सा था जब आपने अपना इम्तिहान पास किया। नेक्स्ट है जी स्कूल कॉलेज, सॉरी 2018। नेक्स्ट है जी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी, इस जगह पर अपने स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नेम लिखें जहां पर से आपने मैट्रिक की। ये स्कूल ही होता है वैसे, यहाँ पर ये वैसे कॉलेज यूनिवर्सिटी उन्होंने ऐड कर दिया हुआ है, आप स्कूल ही लिखें, ठीक है। जब इस तरह से आप सब कुछ एंटर कर लेते हैं ना, ऑल डिटेल्स जब आप एंटर कर लेंगे तो आप सबसे लास्ट में आए, यहाँ पर किसी भी जगह पर एक क्लिक करें, देखिए सब डिटेल्स एंटर हो चुकी हैं, अभी बिल्कुल साफ हो चुकी हैं सभी। अच्छा, ये सब कुछ जब हो जाता है तो आप इस सबमिट वाली ऑप्शन पर क्लिक करें। ये देखें आपके पास ना इस तरह से एक डिटेल आएगी कि test date and Test time and date Lahore होगी आपकी। ब्रांच आपने ये सिलेक्ट किया है, कैटेगरी ये वाली है, एनआईसी आपका ये वाला है, नेम आपका ये है, फादर नेम मोहम्मद अमीन आ चुके हैं, इसमें स्टेटस आ चुके हैं, टेलीफोन नंबर आ चुके हैं, ईमेल, क्वालिफिकेशन, ऑक्यूपेशन। जब इस तरह से आपकी आल डिटेल्स आ जाती है ना तो आपने इस कंफर्म पर क्लिक करना है। अगर आपको इसमें कुछ भी जो है वो चेंजिंग करना है ना तो आप इस एडिट इन्फो पर क्लिक करेंगे, इसमें जाके आप अगेन से चेंज कर सकते हैं। देखें अगेन से चेंज कर सकते हैं। अगर चेंज नहीं करना तो सबमिट पर क्लिक करें और कंफर्म पर क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें तो देखें आपके पास इस तरह से स्लिप आ जाएगी आपकी, जिस पर आपका टेस्ट डेट एंड टाइम लिखा होगा। ये देखें हमारा जो टेस्ट डेट है वो है छः एक दो हज़ार बाईस और देखें टेस्ट का जो टाइम है दस बजे का टाइम है। तो डियर कैंडिडेट्स, अभी मैं आपको ये गाइड करना चाहता हूँ कि अगर आप भी अपने टेस्ट की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और आप भी अपना टेस्ट पास करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के लास्ट एंड इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है, जो कि फुल डिटेल लिंक है आपकी प्रिपरेशन के लिए। आप उस पर लाजमी तौर पर क्लिक करना और आप भी अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना लेना। तो डियर कैंडिडेट्स, ये थी वो ऑल डिटेल। मज़ीद आपको ये भी बता दूं कि अगर आप इस स्लिप को डाउनलोड करना चाहते हैं ना तो ये देखिए राइट जगह पर, इस जगह पर आपको एक ऑप्शन मिल रही है प्रिंट सेव, आप इस पर क्लिक करें और ये देखें आपको एक ऑप्शन मिल जाती है इस तरह से। सॉरी मैं अगेन से लेके आता हूँ। ये देखें इसे थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाती हैं। ये देखें ये स्लिप ही है ना आपकी, इसमें आप प्रिंट सेव पर अगेन से क्लिक करें और ये देखें आपके पास save as a PDF file आ जाएगी। थोड़ी सी लोडिंग ले रही है और यहाँ से आप इसे पीडीएफ फाइल में सेलेक्ट करें। अगर आप मोबाइल में होंगे ना तो ये डायरेक्टली आपके मोबाइल में हो जाएगी। अगर आप पीसी से होंगे तो फिर आपको इतना ज़्यादा इसमें करना पड़ेगा, मोबाइल में डायरेक्ट ही हो जाती है। देखिए अभी सेव हो चुकी है। अभी पीसी में कहाँ पर सेव करना चाहते हैं सेव कर लेते हैं। ओके हो गया, इस तरह से ये सेव हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप मोबाइल पर होंगे ना तो जैसे ही आप प्रिंट सेव पर क्लिक करेंगे तो ये आसानी से सेव हो जाएगी। तो डियर कैंडिडेट्स, ये थी वो ऑल डिटेल्स जो मैं आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहता था। मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को लाज़मी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस चैनल की नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आ रही हो तो आप कैंडिडेट्स को सबसे पहले मिल जाए। फ़िलहाल के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।